पंजाब विधानसभा चुनाव पर सभी की नजरें टिकी हुई है। सभी पार्टियां लगातार प्रचार प्रसार में जुटी है। रूपनगर विधानसभा सीट से Congress ने बरिंदर सिंह ढिल्लो को मैदान में उतारा है। बरिंदर सिंह लगातार जनता से जनसंपर्क कर रहे हैं। Congress प्रत्याशी बरिंदर सिंह ढिल्लो से खास बातचीत की सहयोगी डिंपल शर्मा ने।
पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में माहौल पूरी तरह से गर्म हो चुका है और इस बार पंजाब विधानसभा चुनाव भी काफी अहम माना जा रहा है। इसी कड़ी में आज हम पंजाब हैं और हमारे साथ बातचीत के लिए पंजाब के रूपनगर विधानसभा क्षेत्र से Congress प्रत्याशी और युवा Congress नेता वरिंदर जी मौजूद है। वरिंदर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत First India News पर।
धन्यवाद।
पहला सवाल आपसे यहीं से शुरू करना चाहूंगी कि चुनाव को लेकर पार्टी की कैसी क्या तैयारी अभी तक?
चुनाव को लेके पार्टी तो बड़ी देर से तैयार है। देखो, जब से जिस दिन मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को उतार गया था तो उसी दिन लोगों को स्पष्ट कर दिया था भी हम उसको पूरी तैयारी से लड़ेंगे और कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगे, चाहे अपना है चाहे कोई दूसरा है। और 111 दिन जो चरणजीत सिंह channi सोए नहीं है, जो उन्होंने काम किए हैं, उसके हिसाब से पूरी तैयारी है और जबरदस्त तैयारी है।
जी, channi साहब के कार्यकाल को, मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल रहा, लेकिन उनका थोड़ा कम रहा, लेकिन फिर भी अभी तक के कार्यकाल को कैसे देखते हैं आप?
देखिए, आप खुद देख लीजिए, 111 दिन में बंदा क्या कुछ कर सकता है, लेकिन उन्होंने 111 दिन में इतना जबरदस्त काम किया जो आज लोगों में आज एक हुंगारा है, जो लोगों में आज एक उत्साह है, वो उसमें उनका काम बोल रहा है, क्योंकि लोग काम चाहते हैं, लोग जुमलेबाजी नहीं चाहते, लोग अनाउंसमेंट्स नहीं चाहते और लोग वो काम चाहते हैं।
जी, जी,
और उस काम को आप ज़मीनी पद्धर पे देखिए, हर गांव में किसी में 20 लाख पानी का बिल माफ हुआ है, किसी में बिजली का रेट कम हुआ है, किसी में कई कुछ हुआ है, जिसमें लोगों की जेब में पैसा गया है, किसी की जेब से पैसा निकला नहीं है। सो इस चीज़ का बहुत लोगों में उत्साह है और एक उम्मीद है कि एक गरीब आदमी उठ के अगर आज इस कुर्सी पे पहुंचा है तो आगे चल के वो बहुत बड़ा बढ़िया काम करेगा।
एक चीज़ और मैं पूछना चाहूंगी कि पहले यहाँ से आप पार्टी ने जीत दर्ज की थी, लेकिन अभी हम जब कुछ समय रास्ते से आ रहे थे, जब क्षेत्र में हमने देखा तो कई जगह पर विकास नहीं है, सड़कें टूटी हुई हैं, बहुत सी जगहों पर गड्ढों में पानी भरा है। लेकिन इस बार अगर Congress आप जीतते हैं तो पूरी तरह से क्या इस बार विकास देखने को मिलेगा जनता को?
देखो, कई जगह सड़कें बनी हैं, कई जगह जो बनी है उसमें गड्ढे पड़े हैं।
जी, जी,
सो ये चीज़ें सड़कें बनती रहेंगी, सड़कें टूटती रहेंगी और कई जगह जहाँ नहीं है वहाँ पर हमारे को बनानी पड़ेंगी। सो विकास तो ये कोई पाँच साल का साइकिल नहीं है, विकास तो एक नेवर एंडिंग साइकिल है। जहाँ नहीं हुआ वहाँ करना पड़ेगा, जहाँ कुछ हुआ है उसको और बेहतर करना पड़ेगा। सो आप पाँच सालों में आगे यही उम्मीद करें, विकास तो सरकार के साथ भी हो जाता है और पैसे के साथ भी हो जाता है, लेकिन एक इलाके को दिशा देनी होती है, एक इलाके का रोड मैप तैयार करना होता है। सो उम्मीद करते हैं उस रोड मैप को हम तैयार करके देंगे, चाहे चाहे उसके बाद चाहे जो भी सरकार आए उस रोड मैप के ऊपर चलती रहे सरकार।
देखिए वरिंदर जी, हमारे दर्शक भी देख रहे हैं और जनता भी देख रही है, यहाँ की भी और दिल्ली की भी, और हर जगह से लोग देख रहे हैं। तो ये आपसे मैं पूछना चाहूंगी कि क्या इस बार ऐसे कुछ खास मुद्दे जिसके आधार पर आप जनता से वोट की अपील करना चाहेंगे?
जी देखिए, बिल्कुल बिल्कुल बहुत अपील है, क्योंकि पंजाब बड़ा इस टाइम एक ऐसे दौर से निकल रहा है जहां हमारे को बड़ा मतलब सोच समझ के फैसले करने चाहिए। पंजाब में Congress पार्टी की सरकार रहने के कारण अगर आप किसानी आंदोलन देखेंगे, जिस तरीके से bjp ने अटैक किया, जिस तरीके ने लोगों के ऊपर एक उन्होंने कोशिश की, उधर से आज तक, आज आप देखोगे क्योंकि सब उसको पंजाब आज से बॉर्डर स्टेट तो नहीं है, बड़े सालों से बॉर्डर स्टेट है, लेकिन इस चीज़ को भी उछाला जा रहा है। सो पंजाब की एक यूनिक कैरेक्टर है और इस यूनिक कैरेक्टर को अगर कोई बचा सकता है तो वो सिर्फ Congress पार्टी है। क्यों? क्योंकि Congress में एक वो एक दल है जिसमें हर एक दल, हर एक लोग के, हर एक वर्ग के, हर एक आ, मतलब समुदाय के लोगों को बराबरता और एक, एक समानता की जगह मिलती है। सो उम्मीद करते हैं अभी Congress पार्टी पंजाब में बेशक सिख डोमिनेटेड स्टेट है, लेकिन ओवरऑल अगर देश में देखें तो माइनॉरिटीज में माने जाते हैं। उसी तरीके यहाँ हिंदूज जो हैं वो हिंदू और सिख भाईचारा बहुत अहम है और आज तक आज तक इस फैब्रिक में कभी कोई मुश्किल नहीं आई। और इस चीज़ को अगर कोई सही मायने में इस चीज़ को समझता है और इस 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 चीज़ को आगे लेके जा सकता है तो वो Congress पार्टी ही है।
देखिए वरिंदर जी, पिछले दो सालों में सभी को पता है कि बड़ा मुद्दा रहा है किसान आंदोलन भी, और भारी जो संख्या में जो किसान थे वो पंजाब से थे। तो ऐसे में आप क्या मानते हैं कि चुनावों में किसान आंदोलन का भी बड़ा प्रभाव देखा जा सकता है?
देखिए, आंदोलन जो था वो कोई पॉलिटिकल नहीं था, वो आंदोलन एक लोगों से जुड़ा हुआ मुद्दा था और उन्होंने वो ये लोग देखते हैं कि उस मुद्दे में किन लोगों ने क्या क्या भूमिका निभाई। सो लोग उससे लोगों का किरदार, लोगों की समझ और पार्टियों का जो सिस्टम है वो लोगों को समझ आया। सो इस इस आंदोलन को पॉलिटिकल ना देखा जाए। इस आंदोलन, ये सबका आंदोलन था, ये सारे पंजाब का नहीं, ये हरियाणा हर किसान का आंदोलन था। और कई नेता हैं जो किसान हैं, कई लोग हैं, कई लीडर पार्टी में वर्कर हैं जो किसान हैं। सो हर एक किसान इस इसमें हर पार्टी की भूमिका देखता है, क्योंकि Congress पार्टी ने इसमें पूरा समर्थन दिया। और अगर इस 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 चाहे वो राहुल जी हों, चाहे वो हमारे स्टेट की लीडरशिप हो, हर एक ने पूरा समर्थन देके इस आंदोलन के साथ खड़े रहे हैं। और इस लोगों को किसान जो है इसको हम अपना आंदोलन समझ के इसको लोग बढ़िया तरीके से मानते हैं।
देखिए, 2002 से पहले अगर इस क्षेत्र की बात करें, रूपनगर की बात करें, तो 2002 से पहले तक Congress का बड़ा गढ़ माना जाता था ये, लेकिन उसके बाद से जीत थोड़ी चुनौतीपूर्ण हो गई। तो इस बार कितना विश्वस्त और कितना चुनौतीपूर्ण मान रहे हैं मुकाबला?
देखिए, ये मेरे सामने तीस सालों में एक बार ही सीट जीते हैं। आप मानोगे जब बानवे नाइन्टी टू में Congress ninety two ninety three seats जीती थी आउट ऑफ 117, उस टाइम भी ये सीट हार गए थे। ये गढ़ नहीं था Congress का कभी भी। ये ये गढ़ तब, ये गढ़ अब जरूर आज से बाद, इस बार के बाद ये गढ़ बनेगा Congress का, क्योंकि आज इस बार 2022 के बाद यहाँ पर हमेशा Congress ही जीतेगी।
लेकिन पहले जो वोट का अंतराल रहता था वो काफी कम पाया गया था, लेकिन अभी बीते कुछ समय से जो अंतराल है वोटों का, जो डिफरेंस है जो वोट्स का हारने जीतने का, वो थोड़ा ज्यादा पा गया। तो इस बार ये उम्मीद की जा सकती है कि इस बार अगर Congress जीती है तो बाकायदा विकास होगा यहाँ।
जितने मार्जिन से हम पिछली बार हारे थे, हम उतने ही मार्जिन से इस बार जीतेंगे। आप देख लेना इस बार, क्योंकि पाँच साल पहले, मैं पिछली बार मैं नया था, मेरा दूसरा मौका है। पिछली बार मेरे पास चौदह दिन मिले थे, आज मेरे पास कुछ चौंतीस पैंतीस दिन मिले हैं, उससे पहले पाँच साल मैं इधर ही रहा हूँ और इस, इस कारण बहुत काम किया है, बहुत कुछ किया है। सो ये बातें तो आज कहने को रहती हैं, आप रिजल्ट देखना, रिजल्ट के दिन बात दोबारा करेंगे। और यहाँ ये सीट अब बहुत ठोक के बड़े बढ़िया मार्जिन से हम जीतने वाले हैं।
एक आखिरी सवाल, कितना विश्वस्त इस बार जीत को लेकर?
मैं आपको बोलता रहा हूँ, आप आइए अपना दस मार्च को, हम यहीं पर खड़े होंगे और ठोक के मैं इस बात कर रहा हूँ। पंजाब में मेरे को बाकी क्योंकि अभी तो मैं अपने हल्के में बिजी हूँ, मेरे को पता नहीं है पंजाब में बाकी जगह क्या है, लेकिन रोपड़ सीट जो है वो Congress की झोली में जा रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आप आने वाले टाइम पे ये देखेंगे यहाँ पर, मतलब क्योंकि देखो इलेक्शन जीतना मुद्दा नहीं है, इलेक्शन में आगे, आगे जीतने के बाद अगले पाँच साल क्या करना है वो मुद्दा है और उस मुद्दे को लेके मैं आगे चला हूँ। पॉजिटिव राजनीति करनी है, पॉजिटिव सोच के साथ करनी है। और ठीक है, हार जीत पिछली बार जरूर हो गया, जिंदगी का एक हिस्सा है, लेकिन उसने बहुत कुछ सिखाया, उन चीज़ों को दुरुस्त करके हमने उसको ठीक किया है। और मेरे को पूर्ण विश्वास है अभी लोगों में हम जिस तरीके से जाएंगे वो, वो रिजल्ट बहुत पॉजिटिव रहेगा। और आप देखना, आप पिछली बार जो मैं आपको पहले बोला, जितनी मार्जिन से हम हारे थे उसी मार्जिन से हम दोबारा जीत के ये रिजल्ट लोगों के पास, मतलब Congress की सीट जो है उनकी झोली में डालेंगे।
तो बिल्कुल ये थे हमारे साथ बरिंदर सिंह ढिल्लों जी, जिनका साफ तौर पे कहना था कि पिछली बार जिस मार्जिन से, जिस अंतराल से Congress यहाँ पे हारी थी, उसी अंतराल से इस बार जीतेगी, भारी समर्थन से Congress यहाँ पे जीत दर्ज करेगी। मैं कैमरा पर्सन इकबाल के साथ Dimple Sharma, first India news, Rupnagar, Punjab.